क्या 2019 के चुनाव में पकौड़ा बनने वाला है बड़ा मुद्दा? क्या पकौड़ा विवाद से congress को होगा भारी नुकसान? देश की सियासत में इन दिनों पकौड़े को लेकर घमासान मचा हुआ है। सोशल मीडिया से लेकर संसद तक पकौड़ा politics की चर्चा काफी तेज हो गई है। पकौड़े की आड़ में विपक्ष जहां रोजगार के मुद्दे पर सरकार को घेरने में लगा है, वहीं सत्ता पक्ष इसे चुनावी मुद्दा बनाने के मूड में नजर आ रही है। संसद के मौजूदा सत्र में आम बजट पर चर्चा के दौरान सदन में पकौड़े का मुद्दा गरमाया हुआ है। दरअसल लोकसभा में बजट पर चर्चा करते हुए छत्तीसगढ़ के सीएम raman singh के बेटे abhishek singh ने congress पर गरीबों का माखौल उड़ाने का आरोप लगाया। राजनांदगांव से सांसद सिंह ने कहा कि जिस तरह चाय वाला विवाद की वजह से congress 2014 के चुनाव में 44 सीटों पर सिमट कर रह गई थी, ठीक उसी तरह अगर पकौड़ा विवाद के जरिए वो 2019 में 5 सीटों तक सिमट जाए तो कोई आश्चर्य नहीं होगा। abhishek singh यहीं नहीं रुके, उन्होंने कहा कि देश में गरीब आदमी अपनी मेहनत से परिवार का पेट पालता है और आगे बढ़ता है, लेकिन कुछ लोग इनका मजाक बना रहे हैं। चुनाव में इन लोगों को जवाब मिलेगा। इस दौरान अभिषेक ने अपने संसदीय क्षेत्र के ऐसे कई लोगों के उदाहरण भी पेश किए जिन्होंने छोटे स्तर से दुकान शुरू की और आगे चलकर बड़ा कारोबार स्थापित कर अन्य लोगों को भी नौकरी देने का काम किया। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक टीवी चैनल को दिए अपने इंटरव्यू में पकौड़ा बेचने को भी रोजगार बताया था। उन्होंने कहा था कि अगर कोई व्यक्ति पकौड़े की दुकान लगाता है और रोज वो 200 रुपए कमाकर घर जाता है तो आप उसे रोजगार कहेंगे या नहीं। इसके बाद पूर्व वित्त मंत्री और congress नेता पी चिदम्बरम ने मोदी सरकार पर जमकर हमला बोला और कहा कि अगर पीएम पकौड़े बेचने को रोजगार मानते हैं तो इस तर्क के साथ भीख मांगने वाले को भी नौकरी पेशा माना जाना चाहिए। इसके बाद तमाम विपक्षी पार्टी मोदी सरकार का मजाक बनाने में लगी हुई है, लेकिन बीजेपी अब इसे भुनाने में जुट गई है। पिछले दिनों बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह ने भी राज्यसभा में congress पर गरीबों का मजाक बनाने का आरोप लगाया था और बीजेपी के एक और सांसद ने congress को घेरने का काम किया था। INDIA NEWS VIRAL की रिपोर्ट।